रामचंद्र परशुराम से कहते हैं हेनाथ शिपजी के धनश को तोड़ने वाला आपका कोई एक दास ही होगा क्या अज्या है मुझसे क्यों नहीं कहते यह सुनकर प्रोधी मुनि गुसे में बोले सेवक वही कहलाता है जो सेवा का काम करे शत्रुता का काम करके तो लड़ा ही मुलने जाती है जिसने धनश तोड़ा है वो मेरा सेवक नहीं शत्रु है हेराम सुनो जिसने शिपजी के धनश को तोड़ा है वो सहस्रबाहु के समान मेरा शत्रु है वो इस राज समाज को छोड़ कर अलग हो जाए नहीं तो सभी राजा मारे जाएंगे मूनी के ऐसे क्रोध पूर्ण वचन सुनकर लक्ष्मन मुस्कुराई और करश्राम जी के प्रती असमान पूर्ण वचन कहने लगी हे गोसाई लड़कपन में हमने ऐसे ऐसे बहुत सी धनोहियाई तोड डाली किन्तु अपने ऐसा क्रोध कभी नहीं थिया इसे धनुस पर आपको इतनी ममता किस कारण है